मैंने इस चैनल की शुरुवात आम भासा में, हिंदी भासा में आम आदमी को इंटिलेक्ट्टल प्रोपर्टी राइट से संबंधित कानूनों के बारे में जनकारी परदान करने के लिए इस चैनल की शुरुवात की है इस चैनल की शुरुवात करने से पहले मैंने दिमाग में अनेक नाम आये जैसे आई-पी लेन, आई-पी स्ट्रीट, आई-पी सिटी, बहुत सारे सब्द आये फिर मैंने सोचा क्यों न एक ऐसे सब्द का निमान किया जाए जो आज के डेट में अस्तित महीं न हो तो फिर मैंने दो विभिन भशाओं से सब्चुनें और फिर मैंने आई-पी एड्जुटर चैनल का नाम दिया तो आई-पी का मतलब है intellectual property और एड्जुटर एक Latin सब्द है जिसका मतलब है सहायक, assistant तो यह जो दो सब्द हैं आज तक किसी भी डिक्ष्णरी में किसी भी भासा में आई-पी एड्जुटर अस्तित्व में नहीं है एक्जिस्ट नहीं करता है इस सब्द का निमान मैंने 11 मार्च 2020 को किया है और इस चैनल का नाम दिया है आई-पी एड्जुटर तो मेरा नाम अजे अमिताब सुमन है मैं एड्वगेट हूँ डेली हाई कोट में लगभग 2002 जून जून जुन जुलाई से मैं प्रैक्टिस कर रहा हूं और मेरी एक्सप प्रैक्टिस कर रहा हूं लगटार 2002 जुलाई से तो समय के हिसाब से मेरा ज्यान थोड़ा- थोड़ा बरता गया इंट्रेक्शल-पपटी-डी र्एक्ट के फिल्ड में और मैंने महसूस किया कि मैं इस इस्थिति में हूँ कि आम आज्मी को इंट्रेक्ट्ट्टल-पपट से समंधित कानून के बारे में जनकारी दे सकता हूं उन्हें समसंजा सकता हूं I have intentionally chosen Hindi language so that insofar as the English language is concerned that is the basic mode of communication in Honorable High Court of Delhi and whosoever is lawyer or a law student he can understand all these things in English language लेकिन चुकी मैंने इस चैनल को आम आद्मी के लिए बनाया है तो मेरी ये इक्षा है कि आम आद्मी भी कानूनी बारे कियों को कानूनी जनकारी को आम बोल चाल की भासा में भी हासिल कर सके तो इसलिए मैं basically Hindi सब्द कहीं इस्तेमाल करूंगा Hindi भासा कहीं इस्तेमाल करूंगा और जहां जहां पर English judgments explain करूंगा वहां पर सारे paragraph को English में पढ़के फिर Hindi में समझाने की कोशिस करूंगा इससे जो आम आद्मी है उसको समयने में सुविधा होगी तो दोस्तों आपका IP एजुटर चनल पर स्वागत है और उमीद करता हूं कि आने वाले दिनों में आप लोगों को intellectual property rights से संबंधित आनेक judgment बाड़कियों से जो basically honorable high court of Delhi और भारत के unnet tribunals supreme court आदी से पास होते हैं उनसे आपको जनकारी मिलती रहेगी तो आप लोगों से अनुरोध है इस चैनल को subscribe कर लें और bell icon भी दबा दें ताकि जितने भी मैं नए नए वीडियो डालूं उसके संबंधित में उसके संबंध में आपको जनकारी सबसे पहले मिलता रहे हैं धन्यवाद दोस्तों आपका इस चैनल पर धन्यवाद स्वागत है कर दोस्तों आपके संबंधित में नए रहे हैं